नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारे आज के चैप्टर का टाइटल है Glimpses of India Coorg. दोस्तों, ये Coorg chapter glimpses of India का पार्ट टू है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, कुर्ग कर्नाटक का एक छोटा डिस्ट्रिक्ट है जिसे कोडागू भी कहा जाता है। ये कोस्टल एरिया मंगलौर और मैसूर के बीच पड़ता है। ये एक बहुत सुंदर स्थान है। लेखक कहता है कि ये स्वर्ग का छोटा सा टुकड़ा ज़रूर भगवान के ही यहाँ से आया होगा। ये कर्नाटक का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। कुर्ग अपने कॉफ़ी प्लांटेशंस, एवरग्रीन फॉरेस्ट और मसालों के लिए प्रसिद्ध है। इस एरिया का थर्टी परसेंट पार्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट से ढका हुआ है। इस एरिया में आने का सबसे अच्छा मौसम सितंबर और मार्च के बीच में है। मौसम एकदम सही है। हवा कॉफ़ी के फ्रेगनेंस से भरी हुई है। हर कोने में अंग्रेज़ों के ज़माने के सुंदर बंगले हैं। कुर्ग के लोग इंडिपेंडेंट और ब्रेव हैं। वे यूनानी या फिर अरब वंश के हैं। एक स्टोरी के मुताबिक सिकंदर की सेना का एक भाग वापस नहीं लौटा और यहीं पर बस गया। उन्होंने लोकल लोगों के बीच ही शादी कर ली। ये ट्रेडिशन बहादुरी के रीति रिवाजों, शादी और धार्मिक कार्यक्रमों से नज़र आती है। एक दूसरा सिद्धांत ये कहता है कि ये लोग अरबों के वंशज हैं। ये बात इन लोगों द्वारा पहने जाने वाले लंबे कोटों से झलकती है। ये कोट अरबों और कुर्द लोगों के द्वारा पहने जाने वाले कुफिया की तरह होते हैं। कुर्ग घरों में मेहमान नवाजी की परंपरा है। वह लोग ब्रेव हैं और उनकी ब्रेवनेस के किस्से भी बहुत फेमस हैं। कुर्ग रेजिमेंट इंडियन आर्मी में सबसे ज़्यादा डेकोरेटेड रेजिमेंट है। इंडियन आर्मी के पहले चीफ जनरल करियप्पा भी एक कुर्गी थे। आज भी कोडावू भारत के एकमात्र ऐसे लोग हैं जिन्हें बिना लाइसेंस के फायर आर्म्स रखने की अनुमति है। यहाँ बहुत से प्राकृतिक नज़ारे हैं जिनका आनंद विजिटर्स उठा सकते हैं। इस इलाके की एकमात्र नदी कावेरी को अपना पानी कुर्ग की पहाड़ियों से मिलता है। ये नदी ताज़े पानी की मछली महासीर से भरी हुई है। यहाँ पर हाथी, किंगफिशर, गिलहरियाँ और लंगूर प्रकृति का आनंद उठाते हुए देखे जा सकते हैं। यहाँ पक्षी, मधुमक्खियाँ और तितलियाँ अच्छी संगत देती हैं। हाथी अपने महावतों द्वारा नहलाए जाने का आनंद भी लेते हैं। कुर्ग के रिवर और माउंटेन्स एडवेंचरस स्पोर्ट्स जैसे river rafting, canoeing, rappelling, rock climbing and mountain biking के लिए हर किसी को अवसर प्रदान करते हैं। ट्रैकर्स को ट्रैकिंग करने के लिए इस एरिया में कई सारे अच्छे रास्ते मिल जाते हैं। ब्रह्मगिरी हिल्स से व्यक्ति कुर्ग के सारे इलाके का बहुत ही सुंदर दृश्य देख सकता है। पास ही में चौंसठ एकड़ का निसर्गधाम नाम का एक आइलैंड है। इस तक रस्से के एक पुल द्वारा जाया जा सकता है।
यहाँ पे घूमने वालों के लिए एक जगह बाइला कूपे एक बोनस के तौर पे है, क्योंकि वहाँ पर बड़े सारे तिब्बतियन मॉन्क्स बसे हुए हैं जो अपने लाल, गेरुआ और पीले वस्त्रों में दिखाई दे जाते हैं। वो दिखने में ही बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं। और लास्ट में राइटर ये बताता है कि ये मॉन्क्स यहाँ पे देखे जाने वाले विजिटर्स द्वारा कई सरप्राइजेज में से एक हैं। ये एरिया कुर्ग इंडिया के दिल और उसकी आत्मा का प्रतिबिंब है। तो दोस्तों, यहाँ पे इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन ख़त्म होता है। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan. Okay, thank you.